आसीम घुषाज में कर दिया है हिमाशी खुराणा को प्रोपोज़ वही इतने वक्त से इंतजार किया रहा था इत बाख़वर से आसीम और हिमाशी को देखने का जब से हिमाशी खुराना घर से बाहर हुई थी तब से ही आसीम की नजरे पोरी तरहां से यहां पर ढूँड रही थी तरफ पर सर्फ हिमाशी को ही उन्ही की इतजार मिठी और फाइनली अब घर के अंदर उनका support system बन कर उनका connection बन कर हिमाशी खुराना घर के अंदर आई है औ और हिमान्षी हाँ भी कर चुकी है वैल आप सभी कर्स बात पर क्या कहना है कि क्या भाकाई में इन दोनों की शादी हो जाएगी रिवेस तो यही कहते हैं जल से जल ही दोनों घर के बाहरानी के बाद शादी करेंगे लेकिन आपको क्या लगता है ये सच है ये नहीं जल से जल कमेंट करके बताईए लेकिन हाँ ये भी कमेंट करके बताना बिल्कुल भी मन भूलेगा कि हिमाशी और आसीम की जोड़ी आप सभी को किती पसंद है मैं अगर अपनी खुद की बात करो तो भाई ये जोड़ी तो मेरी फेवर्ट बन चुकी है क्योंकि ये बिग बॉस की अभी तक के कई सीजन में कई तहा की लव स्टोरी नजर आई है लेकिन जितनी प्यूर दोनों की लव स्टोरी लग रही है उससे जादा तो अभी तक कोई प्यूर लव स्टोरी बिग बॉस में अभी तक नजर नहीं आई क्योंकि आसीम रियास के लिए बिग बॉस की घर में जब हिमानशी खुराना पहले थी तब वो आसीम को सिर्थ दोस की तौर पर शुरवाती वक्त में माधी थी आसीम क्यों हग भी उन्हें पसंद नहीं आता था नाहीं उनकी किस लेकिन धीरे धीरे नजदी की इतनी बढ़ने लगी कि हिमानशी खुराना जो कहती थी कि मेरे करीम अदाओं मुसे प्यार मत करना कि मैं रिलेशन्शिप पे हूँ नौ सालों से और मेरी शादी भी जल्द होने वाली है वही हिमानशी खुराना बहुत अस्दीक आने लगी आसीम रियास के मांग रही थी इस बीच उनका प्यार आसीम के लिए साफ नज़र आ रहा था ओदी शरयाम हो गई गाना गाकर भी आसीम के लिए प्यार जाहे करती हुई हिमानशी साफ तोर पर देगी गई बार बार रियूमर्स यही सामली आ रहे है थे कि हिमानशी खुराना एक बफर से घर के अंदर जाए कि ऐसा कंटेस्टेंट लेकिन ऐसा हुआ नहीं लेकिन हाँ हिमानशी घर के अंदर अब जरूर आ चुकी है बिग बॉस ईजन 30 में फामली वीग देखने को मिल रहा है लेकिन ये फामली वीग इस बार थोड़ा सा हटके हो रहा है क्योंकि घर के अंदर ही कंटेस्टेंट्स रहने वाले हैं अपने फामली मेंबर्स या अपने फ्रेंड्स के साथ जहां पर आसीम रियास का सपोर्ट करने के लिए हिमानशी खुराना घर के अंदर आ चुकी है और आसीम को देखते ही उनका प्यार उनकी आखों में साफ तोर पर देखा गया है आसीम और हिमानशी जैसी ही एक दूसरे से मिले आसीम हिमानशी एक दूसरे को हग करते हुए नजराए और आसीम खुद को किस करने से जोग ही नहीं पाए हिमानशी खुराना को यहां ही मांशी कुराना कहती हुई नजराई कि तुम्हें पता है कि लोग हमारे लिए दिवाने हो चुके हैं, हमारे लिए पागल हो चुके हैं, हमारा कब से वो इंतुजार कर रहे हैं और इसी के सासाथ यहां दोनों बाहा गये, दोनों एक दूसरे को लगातार किस करते ही रहे दोनों एक दूसरे को हग करते ही रहे और दोनों के बीच इस romantic moment को देख कर यहां फांस की खुशी का कोई ठेकाना नहीं और उसे बीच एक happy moment सामने आकर खड़ा हो गया जब हिमानशी खुराना को प्रोपोस करते हुए शादी के लिए नज़राए आसीम रियास और कहते हुए नज़राए कि मैंने आज से इसे पहले कभी किसी लड़की को नहीं बोला है कि क्या तुम उसे प्यार करती हो क्या तुम उसे शादी करना चाहोगी जब हिमानशी खुराना और हिमानशी खुराना ने इस बात पर हाँ भी कह दिया है जसके बाद हिमानशी से अपने प्यार की पूई डिटेल्स देते हुए आसीम भी नज़राए कि तुम्हारे बन में एक्चल फीरिंग चल क्या रही है पुझे लेकर मुझे सभी बाते बहुत अच्छे से जानी है और हिमानशी खुराना खुद को आसीम का लेडी लग कहती हुई दिखाई भी है अब देखने वाली बात यही है कि घर से बाहर आने के बाद ये लव स्टोरी कितनी आगे बढ़ती है क्योंकि बिग बॉस की लव स्टोरी कई है लेकिन बिग बॉस की घर से बाहर आने के एक महीने दो महीने कई दो तीन साथ तक भी चली है लेकिन उसके बाद प्रेक अप हो चुके है लेकिन इन दोनों की जोड़ी कितनी आगे बढ़ती है ये देखने का इंतिजार वाकई में रहेगा कितनी पसंद है आप सभी को ये जोड़ी और आपको क्या लगता है कि इनका ये marriage proposal कहीं scripted है या फिना ही कमेंट करके जुरू बताएगा और वीडियो को लाइक शेयरो चानल को सबस्क्राइग के बिना आप बिल्कोर ना चाहे